नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत झारिया और आप देख रहे हैं RKJ civil pathshala YouTube channel. मैं अपने चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। 27 अगस्त 2023 का न्यूज़पेपर हम डिस्कस कर लिए थे, लेकिन 28 तारीख का मैं नहीं डाल पाया था। काफ़ी बिजी रहा मैं सुबह से लेकर के रात के साढ़े दस बजे तक, और मैंने कोशिश किया था कि रात में न्यूज़पेपर बनाऊंगा, लेकिन नहीं बना पाया। सो आज हम 28 तारीख का और 29 तारीख का दोनों का न्यूज़पेपर एनालिसिस करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम 28 तारीख का देखेंगे, मतलब 28 अगस्त 2023 का। तो न्यूज़पेपर भी देखेंगे, इसके साथ साथ में महत्वपूर्ण एडिटोरियल्स को भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, पहली जो न्यूज़ हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं वो जस्ट फॉर हमारे इंफॉर्मेशन के लिए हैं। आप देखेंगे कि जो एलपीजी सिलेंडर पूरे देश भर में वितरित किए गए हैं वो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत वितरित किए गए हैं। ठीक है, गांव देहातों में आप देखेंगे पहले महिलाएं चूल्हे में लकड़ी से खाना बनाती थीं, लकड़े और कंडे से। फिर सरकार को लगा नहीं, इससे पॉल्यूशन होता है, महिलाओं को खाना बनाने में दिक्कत जाती है, हम एक काम करते हैं उनको चूल्हा और सिलेंडर दे देते हैं ताकि उनको धुएं से हम राहत दे सकें। यहाँ पर सरकार ने बहुत ही अच्छा काम किया है, लेकिन बस दिक्कत यहाँ पर ये हो गई है कि सिलेंडर का दाम इतना ज़्यादा बढ़ चुका है। अब आप ये सोचिए, एक सिलेंडर यदि भरवाना है एक फैमिली को गांव में, तो उनको 1175 मतलब 1200 रुपये खर्च करने पड़ेंगे, और 1200 रुपया बहुत मायने रखता है गांव देहात के एरिया में, जहां पर इन्फ्लेशन बहुत कम रहता है। लोग ज़्यादातर जो चीज़ें खरीदते हैं वो सस्ती रहती हैं, उनके लिए इतनी बड़ी रकम लगाना बहुत बड़ी बात हो जाती है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर गांव के जो लोग रहते हैं ना, मेहनत मजदूरी करके अपना रोजी रोटी चलाते हैं और उनकी मजदूरी भी कम रहती है, डेढ़ सौ दो सौ रुपया दिन का वो कमाते हैं। तो कुल मिलाकर के देखा जाए ना, आज के टाइम में कंडीशन ऐसी हो गई है कि हमारे यहाँ फूफा के एक लड़के हैं राजा भैया, वो कबाड़ी का काम करते हैं, गांव-गांव जाते हैं, ठीक है, कबाड़ी का सामान खरीदते हैं। तो उन्होंने मुझे एक बार एक बात बताई थी, उन्होंने कहा कि कंडीशन इतनी ख़राब हो गई है कि एक आदमी तो सिलेंडर ही उठा के ले आया और बोला कि कबाड़ी में ख़रीद लो करके। तो जाहिर सी बात है उनको लकड़ी और कंडे सस्ते पड़ते हैं।
गैस सिलेंडर से भले ही पॉल्यूशन कम होता है, खाना फट से बन जाता है, लेकिन देखा जाए मेन चीज़ रहती है पैसे की। तो अभी इतना ज़्यादा जो महंगा हो चुका है सिलेंडर, तो सरकार ये सोच रही है, ज़्यादातर तो देखेंगे आपकी जो जिस जिस स्टेट में इलेक्शन है वहाँ पर ज़्यादातर आपको थोड़ा सा प्राइस डाउन देखने को मिलेगा। जैसे कि मध्य प्रदेश की बात करें, चाहे वो राजस्थान की बात करें, और अगला नंबर जो है अदर स्टेट का भी हो सकता है। हमारे लिए यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना फर्स्ट और इसके बाद सरकार प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना सेकंड लेकर के आई थी। तो फर्स्ट को सरकार ने 2016 में लॉन्च करी थी। इसके माध्यम से सरकार की तरफ से LPG liquefied petroleum gas connection provide करे गए थे फ्री में पुअर हाउस होल्ड को। इसके बाद सरकार ने क्या काम करी, सेकेंड फेज इसका लाई ताकि प्रोवाइड किया जा सके maximum benefit to migrants who live in other state and find it difficult to submit address proof. अब एक व्यक्ति मान के चल लीजिए हमारे गांव का एक आदमी है, वो कमाई करने के लिए महाराष्ट्र जाता है नागपुर शहर, ठीक है, डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर। अब वहाँ पर वो चाहता है कि मुझे काश यहीं पर, काश मुझे यहीं पर मेरा कनेक्शन मिल जाता और मैं यहीं पर अपना सिलेंडर भरवा पाता। तो सरकार ने इस चीज़ को समझा है और ये सोचा है कि देखिए हम जो है मैक्सिमम बेनिफिट प्रोवाइड करेंगे माइग्रेंट वर्कर को, जो कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और एड्रेस प्रूफ सबमिट नहीं कर पाते हैं। एड्रेस प्रूफ सबमिट करने से क्या फ्री में कनेक्शन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, यहाँ पर अभी क्वेश्चन मार्क है। Now they will only have to give self declaration to avail the benefit. आज के समय में क्या रहता है, कोई भी माइग्रेंट वर्कर है उसको स्व घोषणा पत्र प्रोवाइड करना पड़ता है, तब जाकर के उसको फायदा मिलता है। फीचर्स की यदि हम बात करें इस स्कीम के अंतर्गत क्या है, जो फाइनेंशियल सपोर्ट है सोलह सौ रुपया का for each LPG connection BPL household को प्रोवाइड किया जाता है। इसके साथ साथ में deposit free LPG connection Ujjwala 2.0 provide करेगी first refill and hot plate free to cost of the beneficiaries. कुल मिलाकर के उज्ज्वला 2.0 के अंतर्गत सरकार क्या काम करने वाली है, पहली बार में डिपॉजिट फ्री एलपीजी कनेक्शन दे रही है। मतलब आप यदि पहली बार में रिफिल, फर्स्ट रिफिल कराएंगे तो आपको फ्री रहेगा, पहली बार आप खाना फ्री में खा रहे हैं, कुल मिलाकर के ऐसा है।
उज्ज्वला योजना के अंतर्गत एलपीजी कनेक्शन का जो टारगेट रखा गया था वो 50 मिलियन वुमेन का रहा था, जो कि बीपीएल में रह रही, गरीबी रेखा से नीचे रह रही हैं। 2020 तक का टारगेट था। फिर भी यदि देखा जाए अगस्त 2018 में जो सात अदर कैटेगरीज वाली जो वुमेन हैं, इनको जो है इस स्कीम के अंतर्गत लाया गया था, जैसे कि एस सी एस टी हो गया, ऐसी महिलाएँ जो कि प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत रह रही हैं एंड अंत्योदय अन्न योजना की लाभार्थी हैं, फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, इसके साथ साथ में most backward classes and gardener gardens and island. कुल मिलाकर के जो मोस्ट जिनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है उन लोगों को और बाद में कहना चाहिए शामिल किया गया है इसमें। अब हम बात कर लेते हैं इंडिया के लेवल को, तो देश भर की गृहिणियों को मोदी सरकार का बड़ा तोहफा है। मोदी सरकार रसोई गैस के सिलेंडर के दामों में दो सौ रुपये की बढ़ोतरी, बड़ी कटौती करी है। इसके साथ ही 75 लाख महिलाओं को मुफ्त गैस कनेक्शन दिया जाएगा। इस फैसले में आम लोगों को महँगाई से बहुत राहत मिल रही है। इससे पहले देखा जाए तो राजस्थान की कांग्रेस सरकार ने घोषणा करी थी कि मात्र पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर हम देंगे। वहीं मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अगस्त माह में साढ़े चार सौ में गैस सिलेंडर देने की घोषणा करी थी और दोनों ही राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। आगे लोगों का कहना है कि हो सकता है कि हमें पेट्रोल और डीजल के दाम में भी कुछ गिरावट देखने को मिल जाए, शायद चुनाव है तो चुनाव का फ़ायदा हम लोगों को मिल जाए। इसके बाद हम सीधे चलते हैं न्यूज़ वाले हिस्से की तरफ और देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़ को। तो नेक्स्ट वाली जो न्यूज़ हम देखने वाले हैं, जयंत महापात्रा जो कि इंडियन इंग्लिश पोएट हैं, इनकी डेथ हो गई है कटक में। तो ये पिक्चर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। Jayant Mahapatra one of the India के बेस्ट इंग्लिश पोएट के रूप में जाने जाते हैं। इनकी डेथ हो गई है कटक में संडे के दिन पंचानवे साल की उम्र में। तो जो लिगेंड्री पोएट थे, इन्होंने अपनी छाप छोड़ी थी इंडियन इंग्लिश पोएट्री में with his writing spanning over 50 years. 50 सालों का आप ये कह सकते हैं कि इनका एक्सपीरियंस रहा है। तो expressing grief chief minister Naveen Patnaik said the poet was a genius writer in both English and Odisha literature. तो मुख्यमंत्री जैसे लोग, बड़ी-बड़ी हस्तियां इनको याद कर रही हैं कि इन्होंने न केवल अंग्रेजी में अपना योगदान दिया, इसके साथ साथ में उड़ीसा में भी इन्होंने काफ़ी अच्छा योगदान दिया था। Mohapatra is physics teacher. Mohapatra कौन है? ये फिजिक्स पढ़ाया करते थे। इसके साथ साथ में इंग्लिश पोएट्री से भी इनको काफ़ी खासा लव रहा था, काफ़ी जुड़ाव रहा था।
इन्होंने, इनकी जो कलेक्शन है, क्या नाम रखा गया है, स्वयं, Swayamvara and other poems in 1971। Swayamvara and other poems जो है प्र-, प्रकाशित करी गई थी 1971 में। इसके अलावा इनका जो काम है close the sky ten by ten, ये भी काफ़ी फेमस रहा था उस टाइम के टॉप लीग राइटर्स में इनको शुमार कर दिया था। इनको जो है साहित्य अकादमी अवार्ड प्रोवाइड किया गया था। एक पोयम है रिलेशनशिप, 1981 की ये बात है। इसके साथ साथ में ही was awarded the Padmashri in 2015। तो काफ़ी सारे अवार्ड इनको मिले हैं, आप देख सकते हैं कौन-कौन से अवार्ड इनको प्रोवाइड करे गए हैं। इसके बाद वाली जो न्यूज़ हम डिस्कस करने वाले हैं वो दारू की दुकानों से रिलेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट जो है एक याचिका को की सुनवाई करने जा रहा है, जिसके अंतर्गत ये निर्धारित किया जाएगा कि दो लिक्योर शॉप के बीच में कितनी डिस्टेंस होना चाहिए। Supreme Court to hear plea on minimum distance needed between liquor shops and school. यदि कहीं पर सरकारी स्कूल है या फिर स्कूल की ही बात हम क्यों करें, कोई और संस्था है, कहीं आईटीआई है, कॉलेज है, तो इससे कितनी डिस्टेंस होना चाहिए दारू की दुकान की, इसके ऊपर सुनवाई यहाँ पर होने वाली है। सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया है कि वो एग्जामिन करेंगे एक याचिका की, जो कि याचिका दायर करी गई थी पुदुचेरी बेस्ड लिक्योर आउटलेट, ताकि क्लियर किया जा सके haze on the minimum distance that liquor vendors need to maintain from religious और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इन म्यूनसिपल एरियाज। अब यहाँ पर भी बहुत सारी हमें सीमितताएँ दिखाई दे रही हैं, जैसे कि कोई एरिया म्यूनसिपल एरिया में आ रहा है, क्या केवल उसी की सुनवाई करी जाएगी, क्या केवल उसी के लिए निर्णय लिया जाएगा। इसके साथ साथ में यहाँ पर रिलीजियस और एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूशंस हैं दोनों को शामिल किया जाएगा और बताया जाएगा कि यदि कोई धार्मिक संस्था है, कहीं मंदिर बना हुआ है, मस्जिद है, चर्च है, वहाँ से कितनी दूर होना चाहिए दारू की दुकान। तीन जज की बेंच रहेगी ये, इसके हेड रहेंगे chief justice of India D Y Chandrachud, ठीक है। तो इन्होंने नोटिस किया था एक पिटीशन के ऊपर जो कि फाइल करी गई थी अलंकार वाइन्स ऑफ पुदुचेरी, और इनको रिप्रेजेंट कर रहे थे advocate P B Suresh and Vipin Nair.
अब यहाँ पर थोड़ा सा जो कानून है उसको हम देख लेते हैं। ये कानून के बारे में तो मुझे भी बिल्कुल नहीं पता था कि मिनिमम डिस्टेंस कितनी होना चाहिए। तो दिसंबर 2016 में तमिलनाडु वर्सेस के बालू, यहाँ पर अपेक्स कोर्ट ने प्रोहिबिट कर दिया था। अपेक्स कोर्ट यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट को कहा जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था जो लिक्योर की जो आउटलेट्स रहती है, बिक्री है, वो 500 मीटर के दायरे ऑफ ए नेशनल और स्टेट हाईवे और of a service lane along with way. तो जैसे कहीं नेशनल हाईवे है तो 500 मीटर पर आपको देखने को मिल जाएगा, स्टेट हाईवे है 500 मीटर पर दारू की दुकान देखने को मिल जाएगा। फिर मार्च 2017 में क्या हुआ, कोर्ट ने ब्रॉड डाउन कर दिया था 500 मीटर की डिस्टेंस को और कह दिया था 220 metre in local body areas with a population of दो, अ, बीस हज़ार पीपल और लेस। जहाँ पर बीस हज़ार लोग रह रहे हैं या फिर उससे कम लोग रह रहे हैं तो जो डिस्टेंस रहेगी वो 220 मीटर की रहेगी। सर, अ, सुप्रीम कोर्ट ने इस डिस्टेंस को घटा दिया था। फिर फरवरी 2018 में क्या होता है, the court left it to discretion of state government concern to determine the location of liquor vendor vends in their municipal jurisdiction. इसके बाद फरवरी 2018 में सुप्रीम, अ, कोर्ट ने क्या बोल दिया कि एक काम करिए, अब राज्य सरकारें ही वो निर्धारित करेंगी कि कहाँ पे खुलना चाहिए, कितनी दूरी पर खुलना चाहिए। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे जो याचिका दायर करी गई है, ठीक है, तो जो एलिगेशन है against the petitioner establishment is that has it has violated the ru-, the Puducherry excise rule. अब इस दारू की दुकान के ऊपर आरोप लगाया जा रहा है कि सरकार ने तो कहा था आपको 50 मीटर की डिस्टेंस, अ, में नहीं रखना है, तो यहाँ पर आप देखिए इसके अंतर्गत मना किया गया था जो लिक्योर आउटलेट्स हैं इनकी जो बिक्री है 50 मीटर के दायरे में नहीं होना चाहिए रिलीजियस और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, म्यूनसिपल एरियाज़ में, and 100 metre in other areas. तो 50 मीटर का दायरा और 100 मीटर का दायरा निर्धारित करा गया है। अब कोई दुकान यदि 10-20 मीटर के दायरे में ही खुल गई है तो जाहिर सी बात है उसने नियम कानून का उल्लंघन कर दिया है। अब देखते हैं कि क्या नियम कानून और आ सकते हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ से।
इसके बाद वाली जो न्यूज़ हम डिस्कस करने वाले हैं ये इसरो से रिलेटेड है। इसरो की तरफ से रिलीज़ किया गया है graph of temperature variation of top soil in lunar south pole. तो लूनार को, लूनार में हमने हमारा मिशन भेजे हैं चंद्रयान तीन। यहाँ पर हमने हमारे लैंडर को उतारा, इसके अलावा हमने हमारे रोवर को उतारा। अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि चंद्रमा की जो टॉप सॉइल है उसमें किस प्रकार से टेम्परेचर में हमको वेरिएशन देखने को मिला है। यदि हम उसकी गहराई तक खुदाई करते जाएं करते जाएं तो अलग-अलग लेयर में हमें अलग-अलग टेम्परेचर देखने को मिला है। तो इसरो की तरफ से पता लगाया गया है कि चंद्रमा की सरफेस पर टेम्परेचर का वेरिएशन हमको देखने को मिला है। यदि आप डेप्थ में बढ़ते जाते हैं तो जाहिर सी बात है टेम्परेचर भी बढ़ते जाएगा। और ये चीज़ मेजर्ड करी गई है चेस्टे पेलोड के द्वारा। किस, क्या नाम रखा गया है इसका? C H A S T E payload abroad aboard Chandrayaan तीस विक्रम लैंडर मॉड्यूल। वहीं यदि हम बात करें चंद्रास सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट, क्या नाम रखा गया है इस डिवाइस का? Chandra's surface thermophysical experiment device. इसने मेजर्ड किया था टेम्परेचर प्रोफाइल को लूनार की टॉप सॉइल में, साउथ पोल में, ताकि अंडरस्टैंड कर सकते हैं हम thermal behaviour of moon surface. Moon की सतह का थर्मल बिहेवियर कैसा है, गर्म है, ठंडा है, कब गर्म रहता है, कब ठंडा रहता है, ये सारी चीज़ों का पता इसके माध्यम से लगाया गया है। यहाँ पर हमने जो डिवाइस यूज़ किए हैं, ठीक है, तो ये जो पेलोड हमने भेजे थे इसके पास में एक टेम्परेचर प्रोब इक्विपमेंट लगाया गया है और यहाँ पर आपको कंट्रोल्ड पेनिट्रेशन मैकेनिज्म लगाया गया है जो कि 10 सेंटीमीटर की गहराई तक ये खुदाई करने का काम कर सकता है। इस प्रोब को फिट किया गया है 10 इंडिविजुअल टेम्परेचर सेंसर के माध्यम से। वहीं यदि हम बात करें इस पेलोड की, तो ये जो पेलोड है इसको डेवलप किया गया था एक टीम के द्वारा जिसको लीड कर रहे थे space physics laboratory of ISRO's Vikram Sarabhai space centre, और इसमें कोलेब्रेशन था, सहयोग था फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी अहमदाबाद का। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ थी हमारे लिए। इसके बाद वाली जो न्यूज़ हम देखने वाले हैं वो नीरज चोपड़ा से रिलेटेड है। देखिए, नीरज चोपड़ा ने पिछली बार भी भारत को कामयाबी दिलाई थी, इस बार भी नीरज चोपड़ा ने फिर से भारत के लिए एक इतिहास को रच दिया है। कुल मिलाकर के भारत को लीड किया है, ठीक है, जिवेलियन थ्रो के मामले में। तो नीरज चोपड़ा ने इतिहास रचा है वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 के लिए और भारत को पहला गोल्ड मेडल प्रोवाइड किया है।
नीरज चोपड़ा ने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड जीतते हुए इतिहास रच दिया है। इन्होंने अट्ठासी दशमलव एक सात मीटर का थ्रो फेंका था और उन्होंने भारत को विश्व चैंपियनशिप इतिहास का पहला गोल्ड दिलाया है। इससे पहले उन्होंने सिल्वर मेडल और अंजू बॉबी जॉर्ज ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग व्यक्तियों के बारे में अलग-अलग दिखाया, जैसे कि पाकिस्तान का जो अरशद नदीम था, इनको मिला है सिल्वर मेडल। इन्होंने कितना फेंका? सत्तासी दशमलव आठ दो। नीरज चोपड़ा ने कितना फेंका है? अट्ठासी दशमलव एक सात। तो पाकिस्तान का जो अरशद नदीम है उनको सिल्वर मेडल मिला है। और चेक रिकब चेक चेक रिपब्लिक के जैकब वेदलेज को ने फेंका था छियासी दशमलव छः सात मीटर। वहीं हम मेंस की four into four hundred metre metre relay की बात करें, इंडिया ने फिनिश किया था फिफ्थ वाले नंबर पे और टाइमिंग रही है two fifty nine ninety two second. USA ने क्लेम किया है गोल्ड मेडल और इसके बाद आप देखेंगे फ्रांस रहा था यूएस के बाद में, इसके बाद आ गया Great Britain, first second third. तो पहले नंबर में यूएसए है, इसके बाद आया है फ्रांस, इसके बाद आया है ग्रेट ब्रिटेन, इसके बाद इंडिया की टाइमिंग आ गई दो मिनट फिफ्टी नाइन। वहीं यदि हम बात करें 2023 के वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप की, तो ठीक है, तो इसका जो डेट रखा गया है 19 अगस्त 2023 से 27 अगस्त 2023 तक इसकी डेट रखी गई थी। इसकी लोकेशन थी बुडापेस्ट, ठीक है, और ये जो इस बार आय का जो आयोजन रहा था वो 19वें नंबर का रहा था। और इसका जो मेन वेन्यू है वो है नेशनल एथलेटिक एथलेटिक सेंटर। और वहीं यदि हम इसकी मोटो की बात करें, विटनेस द वंडर इसका मोटो रखा गया है। इसके बाद हम सीधे चलते हैं एडिटोरियल वाले हिस्से की तरफ और देखते हैं प्रमुख एडिटोरियल्स को। तो जो पहला एडिटोरियल यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे वो भारत में रोहिंग्या की समस्या को लेकर के। भारत में बहुत सारे रोहिंग्या मुसलमान ऐसे हैं जो कि शरणार्थी बनकर रह रहे हैं, कैंपों में इनको रखा जा रहा है। तो जब कैंपों में इनको रखा जा रहा है तो इंटरनेशनल नियम और कानून क्या कहते हैं, इसके अलावा हमारा खुद का संविधान क्या कहता है। तो भले ही आप उनको नागरिकता ना दो, लेकिन यदि उनको कैंपों में रखा जा रहा है तो उनको जेल के जैसे आप ट्रीट मत करिए। इंटरनेशनल लेवल पर जो कानून बनाए हैं और कुछ कुछ जगह भारत ने क्या काम किया है, वहाँ पर अपने सिग्नेचर नहीं किया है जहाँ पर उसको करने चाहिए थे।
अब यहाँ जो ये लोग रह रहे हैं, उनके साथ में कैसा व्यवहार किया जाता है क्या क्या चीज़ों को वो फेस कर रहे हैं, इस एडिटोरियल में हम डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले हमें समझना होगा कि रोहिंग्या आखिर हैं कौन। तो म्यांमार की यदि हम बात करें, जहाँ पर आज के टाइम में मिलिट्री रूल चल रहा है, और जब मिलिट्री रूल है तो कितना इनके साथ में अत्याचार हो रहा होगा, ये आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं, जहाँ पर चुनी हुई सरकार नहीं है। तो म्यांमार में आप देखेंगे ज़्यादातर जो लोग हैं वो बौद्ध हैं। एक वहीं यदि हम देखें एक अनुमान के हिसाब से 10 लाख यहाँ पर रोहिंग्या मुसलमान हैं। इन मुसलमानों के बारे में कहा जाता है कि वे मुख्य रूप से अवैध बांग्लादेश प्रवासी हैं। क्या आरोप लगाया जा रहा है? ये लोग बांग्लादेश से आए हैं और म्यांमार में आकर के बस गए हैं। सरकार ने इनको नागरिकता देने से इनकार कर दिया था। हालाँकि ये म्यांमार में पीढ़ियों से रह रहे हैं। रखाइन स्टेट में 2012 से सांप्रदायिक हिंसा जारी है। इस हिंसा में बड़ी संख्या में लोगों की जानें गई हैं और एक लाख से भी ज़्यादा लोग विस्थापित हुए थे उस टाइम में। ये जो रोहिंग्या मुसलमान हैं, आज भी जर्जर कैंपों में रह रहे हैं। रोहिंग्या मुसलमानों को व्यापक पैमाने पर भेदभाव और दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ता है और लाखों की संख्या में बिना दस्तावेज वाले रोहिंग्या बांग्लादेश में भी रह रहे हैं। इन्होंने दशकों पहले म्यांमार छोड़ दिया था। तो यहाँ पर जो है हम इन्हीं लोगों की बात करेंगे और पार्टिकुलरली यहाँ पर इंडिया की परिप्रेक्ष्य में हम चीज़ों को देखने वाले हैं कि आखिर इंडिया में यदि ये रह रहे हैं तो कौन-कौन सी चीज़ों को फेस कर रहे हैं और क्या चीज़ की सुविधाओं को देने की हमको ज़रूरत है। पहली जो चीज़ यहाँ पर हमको देखना है वो ये है कि भारत में हम देख रहे हैं इनको रखा जा रहा है, लेकिन इनको ऐसा रखा जा रहा है कि जैसे कि इनको जेल की सज़ा सुनाई गई हो। रोहिंग्या रिफ्यूजी की डेथ हो गई थी डिटेंशन के दौरान में, तो एक पाँच मंथ का जो इन्फेंट था जो कि रोहिंग्या रिफ्यूजी में जिस जिसका बॉर्न हुआ था, जन्म हुआ था, इसकी मृत्यु हो जाती है एक डिटेंशन सेंटर में या फिर होल्डिंग सेंटर में जो कि जम्मू कश्मीर में बनाया गया है। अब पुलिस क्या काम कर रही है, यहाँ पर आँसू गैस के गोले छोड़ रही है। हो सकता है कि दम घुटने के चलते चलते इस बच्चे की डेथ हो गई होगी। तो एक वायरल वीडियो में हमने देखे थे कि पुलिस जो है आँसू गैस के गोले छोड़ रही थी। इसके साथ साथ में आप देखेंगे ये जो रिफ्यूजी वुमन है एंड चिल्ड्रन हैं, उसी समय जब आँसू गैस के गोले छोड़े गए थे तो उस समय महिलाएँ और बच्चे मौजूद रही थी। इसके बाद एक्सप्लोजन होता है और आप जो है महिलाओं की चिल्लाने की आवाज़ सुन सकते हैं एंड चिल्ड्रन जो है पैनिक होकर के भाग रहे हैं। ये सारी चीज़ इस वीडियो में देख सकते हैं।
तो जो senior superintendent of police Kathua, उन्होंने क्या कहा गया है कि टीयर गैस जो है हमने छोड़े थे, विच इज़ नॉट आइडल, जबकि ये चीज़ खुद पुलिस कह रही है कि नहीं ये अच्छा नहीं था, नहीं छोड़ना चाहिए था। लेकिन उन्होंने कहा था कि ऐसा कोई रीज़न नहीं है कि आँसू गैस छोड़ने के चलते चलते ही जो है इनकी डेथ हुई है या फिर बच्चे की डेथ हुई है। राइटर का कहना है कि देखिए आप ऐसा व्यवहार क्यों कर रहे हैं कि ये जो है जेल के कैदी हैं, जबकि ये जो है आप्रवासी भारतीय हैं, भारत में आकर के रहने वाले शरणार्थी हैं, इनके भी कुछ अधिकार हैं और इनको भी इंटरनेशनल नियम कानून संविधान के हिसाब से इंडिया के भी कुछ चीज़ें मिलना चाहिए कम से कम। इनको जेल लाइक कंडीशन में आपको नहीं रखना है। तो जो रोहिंग्या ऑफ म्यांमार हैं, ये मोस्ट परसिक्यूटेड पीपल माने जाते हैं पूरे देश दुनिया में। ये म्यांमार का मैप है, आप इसको देख सकते हैं। तो जो बांग्लादेश वाला एरिया है, यहाँ पर एक रखाइन स्टेट है। अब म्यांमार कहता है ये लोग बांग्लादेश से भाग करके आए हैं। यहाँ पर एक डेटा भी आप देख सकते हैं, देखिए अप्रॉक्सीमेटली एक मिलियन रिफ्यूजी रह रहे हैं बांग्लादेश में कैंपस में। ये वाला जो पीला कलर आप देख रहे हैं, ये वाला बांग्लादेश का हिस्सा। और म्यांमार की हम बात करें तो लगभग आप देखेंगे पंद्रह हज़ार जो रोहिंग्या है are reported to be internally displaced as of the end of 2021। 2021 के एंड तक आप देखेंगे कितने सारे जो रोहिंग्या लोग हैं वो डिस्प्लेस्ड हुए थे, वो भी देश के अंदर ही। अब इस मैप के माध्यम से आप क्या है समझ सकते हैं कि ये लोग किधर से किधर गए हैं। एग्जाम्पल के तौर पर यदि हम रखाइन स्टेट की बात करें बांग्लादेश की, तो इधर से ये बांग्लादेश की तरफ भागे, इसके साथ साथ में समुद्र वाले रास्ते से होते हुए कहाँ गए हैं, इंडोनेशिया और मलेशिया गए हैं। अब हम बात करते हैं कि किस प्रकार से रोहिंग्याओं के साथ में एट्रोसिटीज़ करी जाती है, जिसको हम हिंदी में बर्बरता बोलते हैं, अत्याचार बोलते हैं। अगस्त 25 को छः महीने हो, ओ, सॉरी, छः साल होने वाले हैं। August 25 mark six year since the Myanmar military launch a campaign of mass atrocities against Rohingya in Rakhine state. Myanmar में, म्यांमार की मिलिट्री ने लॉन्च किया था एक बहुत बड़ा एट्रोसिटीज़ वाला प्रोग्राम, जिसके अंतर्गत रखाइन में रहने वाले जो म्यांमार, रखाइन में रहने वाले जो मुस्लिम लोग हैं, ठीक है, रोहिंग्या लोग हैं, उनके खिलाफ में जो है अत्याचार किए गए थे म्यांमार की मिलिट्री के द्वारा। इस जीनोसी, जीनोसी, जीनोसिडियल अटैक में हम यदि हम बात करें, जो कि अगस्त 2017 में चालू हुआ था, इसके चलते चलते सात लाख सत्तर हज़ार जो रोहिंग्या है यहाँ से भाग गए थे। लगभग लगभग उनमें से बीस हज़ार लोग ऐसे थे जो कि अभी इंडिया में हैं। In this particular holding centre in Jammu which was a prison before, इससे पहले इस एरिया को, इस सेंटर को जेल के रूप में जाना जाता था, पहले ये जेल हुआ करता था। तो यहाँ पर 250 से भी ज़्यादा रोहिंग्या रिफ्यूजी यहाँ पर रह रहे हैं। Including women and children have been confined small there since March 2021। इसमें से आप देखेंगे कि 250 जो है रिफ्यूजी, रोहिंग्या रिफ्यूजी हैं, इसमें इंक्लूडिंग है वुमेन एंड चिल्ड्रन। अब इनमें से कुछ लोग ऐसे हैं, ज़्यादातर को U N H R C, U N H C R कहता है, U N H C R का कार्ड मिला हुआ है। कुल मिलाकर के वो जो है हमारे यहाँ पर रिफ्यूजी हैं और सेफ्टी को सीक कर रहे हैं, उस कार्ड का मतलब ये रहता है। तो ये जो कार्ड है, ये कार्ड हमारे लिए थोड़ा सा इम्पोर्टेंट हो जाता है कि यदि कोई भी व्यक्ति को ये कार्ड मिल गया है, कुल मिलाकर के वो सेफ माना जाएगा। लेकिन जम्मू का जो इंसिडेंट हुआ है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन खड़े होते हैं, जैसे कि उनको आप क्रिमिनल की तरह क्यों ट्रीट करते हैं, इसके साथ साथ में why they are living in prison like facilities, आप उनको जेल जैसी संरचनाओं में क्यों रख रहे हैं, एंड उनके मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट क्यों किया जाता है, ये कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा ट्रबलिंग वाली जो बात है वो है why children are being hold up as prisoners in detention centre. सब तो सब आप बच्चों को भी जो है प्रिजनर्स की तरह क्यों रख रहे हैं डिटेंशन सेंटर में। ये जो बच्चे होते हैं वो एक्सट्रीमली वल्नरेबल पॉपुलेशन माने जाते हैं वर्ल्ड की, जो कि एथनिक क्लींसिंग का सामना कर रहे हैं। इनका जो पूरा समुदाय है वो ही पूरा ख़त्म हो जाएगा यदि बच्चे ख़त्म हो गए तो। कुल मिलाकर के ग्लोबली की बात करें तो हमारी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उनको प्रोटेक्ट करें, उनकी हेल्प करें कि वो सर्वाइव हो सकें और यहाँ से भागे ना। आप उनको जो है जेल में मत डालिए, आँसू की गैसों से उनका सामना मत करिए और आप उनको जो है ऐसे ही मरने के लिए मत छोड़िए।
डिटेंशन सेंटर की बात करें फॉरेन एक्ट के अंतर्गत, India does not have a domestic law और कंसिस्टेंट पॉलिसी ऑन रिफ्यूजी। तो ये बात एकदम सही है कि इंडिया के पास में कोई भी डोमेस्टिक लॉ अभी तक नहीं बना है, कंसिस्टेंट पॉलिसी हम नहीं बनाए हैं, जिसके चलते चलते जो है जो रिफ्यूजी लोग हैं कुछ को तो आप आसानी से शरण दे देते हैं, लेकिन जिनको ज़रूरत है वास्तव में आप उनके लिए कुछ भी नहीं कर रहे हैं। कुछ नियम कानून हमारे यहाँ पर बने हैं, जैसे कि उन्नीस सौ इक्यावन का रिफ्यूजी कन्वेंशन एंड इट्स उन्नीस सौ सड़सठ प्रोटोकॉल। भारत ने इसके ऊपर सिग्नेचर नहीं किए, भारत इसका सदस्य नहीं है उन्नीस सौ इक्यावन की refugee convention and its protocol. तो जो फॉरेनर्स एक्ट 1946 है, इसके माध्यम से भारत बाहर से आने वाले लोग, बाहर से भाग कर आने वाले लोगों के साथ में ट्रीटमेंट करता है। जितने भी रिफ्यूजी आ रहे हैं उनको क्या है, इलीगल इमिग्रेंट मान लिया जाता है और हम उनको जो है लम्प्ड कर देते हैं, मतलब एक ही कैटेगरी में रख देते हैं, जैसे कि अदर फॉरेनर्स के साथ में ट्रीटमेंट किया जाता फॉरेनर एक्ट के माध्यम से। इस कानून के माध्यम से सरकार को जो है अनचेक्ड पावर मिल जाती है, अनचेक्ड एग्जीक्यूटिव पावर मिल जाती है फॉरेनर्स के अगेंस्ट में। इसका क्या मतलब हो गया है, तो U N H C R ने उनको रिकॉग्निशन भी दे दिया है, फिर भी उनको जो है वैसा नहीं माना जा रहा है, वैसा उनके साथ व्यवहार नहीं किया जा रहा। कुल मिलाकर के U N H C R का कार्ड यदि किसी के पास में है तो उनको कुछ अधिकार मिले हुए हैं, जैसे कि section three two E, criminal imprisonment section चौदह, चौदह ए, चौदह A B C and deportation section three two C, इनके माध्यम से सरकार डील करने का काम करती है। इसका मतलब ये हो गया है कि हंड्रेड ऑफ जो रोहिंग्या मुस्लिम, रोहिंग्या मुस्लिम हैं उनको आर्बिट्ररी, आर्बिट्रली डिटेन किया जाता है एंड इनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि बिल्कुल दीनहीन दशा में रह रहे हैं और इनमें से कुछ-कुछ तो बच्चे हैं, महिलाएँ हैं जिनको खास प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। यूनाइटेड नेशंस का UN convention on right of the child, इसका जो आर्टिकल छः नंबर है, convention on the right of children, इसका जो छः नंबर आर्टिकल है इसमें क्या बताया गया है, इसमें कहा गया है कि states that every child has an inherent right to life, survival and development. State को ये इंश्योर करना है कि भाई आपके यहाँ पर प्रत्येक बच्चा को जन्म से ही सारे अधिकार जो मिले हुए हैं उनकी आप रक्षा करें, उनको सर्वाइव करने का अधिकार मिला हुआ है, डेवलपमेंट करने का अधिकार मिला हुआ है, तो उसको आप छीन नहीं सकते हैं। इसके साथ साथ में ना ये चीज़ सी आर सी उन्नीस सौ बयानवे में है, इसके साथ साथ में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी यही कहता है कि आप जो है right to life and personal liberty को ख़त्म नहीं कर सकते, जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रोवाइड करी है, चाहे आप इंडिया के नागरिक के हिसाब से बात करें, चाहे भारत के लोग ही हों। लगभग 500 रोहिंग्या रिफ्यूजी जो है डिटेन करे गए हैं अलग अलग डिटेंशन सेंटर में एंड जेल में पूरे इंडिया में। इसमें से बहुत सारे जो लोग हैं वो बच्चे हैं। न्यू दिल्ली के सराय रोहिल्ला सेंटर की यदि बात करें तो यहाँ पर four to five children who are below the age of five with most in detention since infancy. तो जब ये माँ के गर्भ में थे, उसके बाद इनका जन्म हुआ, तभी से लेकर के आप पाँच साल की उम्र तक देखेंगे तो इनको डिटेंशन सेंटर में रखा गया है। इसके बाद कुछ कुछ नियम कानून ऐसे हैं जो कि सरकार जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 के माध्यम से इनको डील करती है। कुछ कुछ चिल्ड्रन ऐसे भी हैं जिनको डिटेंशन सेंटर और अदर जेल में भी रखा जा रहा है उनके पेरेंट के साथ में। Other have been separated and sent to juvenile justice home under the juvenile justice act. एक इसके बाद क्या काम किया जाता है, इनको जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के माध्यम से जुवेनाइल सेंटर भेज दिया जाता है। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे रोहिंग्या के जो बच्चे हैं वो लॉ के साथ में इनका कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, तो आप फिर कैसे इनको जो है अदर कानून के साथ में ट्रीट कर रहे हैं और भेज दे रहे हैं डिटेंशन सेंटर। तो कुल मिलाकर के आज की जो डिमांड यही है कि आप इनको जितने जल्दी से जल्दी हो सके डिटेंशन सेंटर से इनको रिलीज करिए। इसके अलावा रोहिंग्या एंड इंटरनल गाइडलाइन 2011 आई थी। यहाँ पर अथॉरिटीज़ को, अधिकारियों को, ऑफिसर्स को क्या काम करना है, फॉलो करना है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इंटरनल गाइडलाइन 2011 का। और ये है ट्रीटमेंट ऑफ रिफ्यूजीज़ का जो कि डिटेंशन पर रह रहे हैं, जो ये कहता है कि they should be release from detention within six month. यदि आपने इनको डिटेंशन किया है तो छः महीने के बाद इनको आप रिलीज़ कर दीजिए। और इसमें आप जो है बायोमेट्रिक डिटेल ले सकते हैं with condition of local surety, good behaviour and reporting to the police every month. आप क्या बोलेंगे, आप जो है लोकल सिक्योरिटी रखिए, लोकल सिक्योरिटी रखिए, इसका गुड बिहेवियर है एंड पुलिस के आपको चक्कर लगाने पड़ेंगे थाना के।
एक कदम और उठाना है, ये कदम उठाया जाएगा नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के माध्यम से। इंडिया एक और काम कर सकता है। ये क्या काम करेगा? United Nations High Commissioner for Human Rights को आप बोलेगा कि आप जो है अपॉइंट करिए एक एम्डुबस, ठीक है, ओम ओम्बड्समैन, जो कि सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा investigate refugee detention centre in India. Detention centre में जो लोग बंद हैं अभी उनकी जांच पड़ताल की जाएगी इस ओम्बड्समैन के द्वारा।